Good morning good morning good morning. मैं मनिंदर कौर एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका Google exam study पर। तो फ्रेंड्स, क्या टॉपिक कर रहे थे हम? प्रैक्टिस कर रहे थे। तो प्रैक्टिस में मुझे ये बताइए कि आप लोगों को कुछ समझ आ रही है या नहीं समझ आ रही है? तो जल्दी जल्दी से हम आगे की प्रैक्टिस कर लेते हैं। और हाँ, इतना ज़रूर बताती हूँ आपको कि ये जो प्रैक्टिस हम कर रहे हैं सीईटी के पेपर में, अगर आपने मेरी क्लासेस सारी लगाई हुई हैं तो डेफिनेटली आपको सारे आंसर आते होंगे। अगर बाय चांस कुछ आंसर भूल भी रहे हो तो मैं आपको एक्सप्लेन करके बता रही हूँ कि क्या क्या चीज़ें रह गई, तो वो रिकॉल हो जाएगा सारा सिलेबस। और जिसने नहीं रिकॉल की, मतलब रिकॉल का मतलब कि अब, तो इसका मतलब उन, उनको पहले वाला देखनी पड़ेगी, पहले वाली सारी वीडियोस देखनी पड़ेंगी, तो पहले वाली वीडियोस भी देख लेना साथ साथ। और फिर हम शुरू करते हैं। मान लो जिस जिसको इधर उधर से बहुत सारे जनों को ऐसा होता है कि हमें आती है भाई हिंदी, है ना, मोस्टली आती होती है, तो फिर ये आप practice set देख सकते हैं, अपने आप को जज कर सकते हैं कि कितना एक हमें आता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए शुरू करते हैं हस्ताक्षरी। समास का भेद नहीं है, क्वेश्चन आ रहा है हमारे सामने, समास का भेद नहीं है, तो जल्दी से आंसर दीजिए, इसमें समास का भेद कौन सा नहीं है? अव्ययी भाव समास, बहुव्रीहि समास, सुने हुए लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है ना, सुने सुने हैं, हाँ बिल्कुल, अव्ययी भाव समास भी होता है भाई, बहुव्रीहि समास भी होता है, तत्पुरुष समास होता है, कर्मधारय समास होता है, द्वंद्व समास होता है, द्विगु समास होता है, कर्ता तत्पुरुष समास, संबोधन तत्पुरुष समास। तो यहाँ गलती कर दी इसने, कर्ता तत्पुरुष समास और संबोधन तत्पुरुष समास नहीं होता है। ठीक है, नहीं होता है भाई। क्यों नहीं होता है? क्योंकि अगर हम तत्पुरुष की बात करते हैं तो तत्पुरुष में कितने आते हैं कारक? छह ही कारक का प्रयोग किया जाता है, ना तो कर्ता आता है उसमें, ना ही संबोधन आता है। ठीक है, तो अव्ययी भाव समास, अव्ययी भाव समास कौन सा होता है? पहला पद अव्यय होता है या प्रधान होता है। यहाँ अव्ययी कहता है कि मेरा जो पहला पद है वो प्रधान है, ठीक है, तो वो अव्यय हो गया। अब ये मुख्य हो गया, ये कहता है कि ये तो मुख्य हो गया अव्ययी भाव समास। अब पहला पद यहाँ पे ये कहता है कि मैं, मेरे दोनों ही बेटे निकम्मे, यानी कि कोई भी पद प्रधान नहीं है बहुव्रीहि समास में। ये कहता है कि मुझे तो थर्ड पर्सन पसंद है, ठीक है, तो यानी कि ये कह रहा है बहुव्रीहि समास दोनों ही पद काम के नहीं है, दोनों ही इसके बेटे काम के नहीं है, ये किसी तीसरे पर ट्रस्ट कर रहा है, थर्ड पर्सन पर ट्रस्ट कर रहा है, तो यानी दोनों पद प्रधान नहीं है, तीसरा पद प्रधान है, उसको बेटा मान लिया इसने तीसरे, तीसरे को, तो तीसरा पद प्रधान है, वो क्या हो गया? बहुव्रीहि समास। ठीक है, अब तत्पुरुष समास दूसरा पद प्रधान होता है इसमें, इसका पहला पद प्रधान, इसका दूसरा पद प्रधान, ठीक है, तत्पुरुष दूसरा पद प्रधान, इसका फर्स्ट बेटा प्रधान है, इसका सेकंड प्रधान है। कर्मधारय ये जो दोनों बेटे हैं, दो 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 बेटे की बात कर रहे हैं, दो पद, ठीक है, दोनों जो बेटे हैं ये क्या कर रहे हैं, आपस में इनका उपमेय और उपमान का संबंध है या विशेषण और विशेष्य का संबंध है, वो कर्मधारय समास होता है, ठीक है। द्वंद्व समास, दोनों पद प्रधान, अब दोनों ही मुख्य है, ये कहता है मेरा ये वाला बेटा भी होनहार, ये वाला बेटा भी, यानी कि दोनों पद प्रधान हैं, ठीक है। द्विगु समास, जो पहला पद है वो क्या होता है, संख्यावाची, काउंटिंग, ठीक है, पहला पद संख्यावाची होता है, वो द्विगु समास होता है। तो अब ना तो कर्ता तत्पुरुष समास होता है ना ही संबोधन, तो इसका मतलब समास का भेद नहीं है, कौन सा नहीं है, डी जो है वो राइट आंसर है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, आंसर आपको पता चल गया, संबोधन तत्पुरुष और कर्ता तत्पुरुष, क्लियर। नेक्स्ट देखिए, अपना कार्य जल्द पूर्ण करें, वाक्य में कौन सी वृत्ति, वृत्ति फिर वही अब बात आ गई वृत्ति वाली, ठीक है, वृत्ति मैंने पहले भी आपको कहा था, वृत्ति ध्यान रखना है। आज्ञार्थक, निश्चयार्थ, संभावनार्थ या संदेहार्थ। तो वृत्ति कैसी वृत्ति है, आज्ञार्थक। आज्ञार्थक तो हम क्या अपना काम जल्दी पूरा करो, तो क्या दे रही हूँ, आज्ञा, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आज्ञार्थक, ठीक है, आज्ञार्थक। अगर निश्चयार्थ होता है तो निश्चय मतलब निश्चित तौर से, ये हम कह देते हैं ना, ये यह है फूल, ठीक है, तो निश्चयार्थ निश्चित तौर से। संभावना, जहां पर संभावना हम कह देते हैं हो सकता है ऐसा हो जाए, ठीक है, संभावना है। तो संदेहार्थ, संदेह होता है जहां पे, ठीक है, अभी होगा या नहीं होगा समझ नहीं आ रहा, ठीक। तो ये नेक्स्ट, अब यहाँ पे अपना कार्य जल्दी पूरा करो, जल्दी से वीडियो को फिनिश करना है, ठीक है, अपना कार्य जल्दी पूरा करो, किसके आ जाएगा, आज्ञार्थ आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज, किस क्रमांक में सही समास विग्रह नहीं है? देखो समास का विग्रह, विग्रह मतलब टुकड़े कर देने हैं, समास के टुकड़े टुकड़े कर दीजिए, तो टुकड़े करने हैं, विग्रह कर देना, विग्रह मतलब उसको अलग अलग कर देना, ठीक है, तो अलग अलग करते हैं भाई। धर्म प्रायण, तो धर्म प्रायण का तो दे ही नहीं रखा समास विग्रह, धर्म प्रायण तो क्या आ जाएगा, धर्म में प्रायण, ठीक है, धर्म प्रायण का नहीं दे रखा, बट मैं आपको बता देती हूँ, धर्म प्रायण, धर्म में परायण, ठीक है, धर्म ने मतलब अपने धर्म को सबसे ऊपर रखता है ना, धर्म परायण, धर्म में परायण, ठीक है। राष्ट्रपति, राष्ट्र का पति, जीवन मरण, जीवन के लिए मरण, नराधम, तो ये लास्ट वाला मैं बता देती हूँ, नराधम लिखा हुआ है, नराधम, डी ऑप्शन है ये, ठीक है। अधम है जो नरों में, या इसने वैसे इसने लिख रखा है अधम, अधम है नरों में जो, ठीक है, अधम है जो नरों में, यानी कि अधम का मतलब नीच, हम कह सकते हैं पापी, ठीक है, पापी है नरों में, हम अधम मतलब पापी, ठीक है, तो नराधम यानी नर में जो नीच है, नीच प्राणी जैसे हम कह देते हैं पापी है प्राणी जो, ठीक है, तो वो हो जाता है। अब जल्दी से बताओ इसमें कौन सा क्रमांक आपको, कौन सा टुकड़ा आपको, कौन सा विग्रह आपको सही नहीं लग रहा है। अब देखो इसको दोबारा से कि कौन सा सही नहीं लग रहा है। देखो धर्म परायण, धर्म में परायण, ठीक है, हम कह देते हैं ना धर्म परायण है ये व्यक्ति, तो यानी कि धर्म में परायण है। राष्ट्रपति, हाँ भाई राष्ट्र का पति है ये, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, आ, बिल्कुल सही दे रखे राष्ट्रपति। जीवन मरण, जीवन के लिए मरण, जीवन के लिए मरण, ये कैसे हो सकता है? यानी कि इसमें हो क्या रहा है, जीवन भी मुख्य है, प्रमुख है, मरण भी प्रमुख है, यानी कि दोनों चीजें ही क्या हो रही हैं, दोनों चीजें ये कहता है कि जीवन ये भी भाई मुख्य है, मरण ये भी मुख्य है, तो इसमें यानी कि दोनों मुख्य है, तो ये के लिए नहीं होना चाहिए था, इसका मतलब यहाँ पे क्या होना चाहिए था, जीवन और मरण, ठीक है। कौन सा समास हो जाता है ये, द्वंद्व समास हो जाता। ये कौन सा समास है, तत्पुरुष समास है। ये कौन सा समास है, तत्पुरुष समास है, ठीक है। नराधम, नरों में अधम है जो, कौन सा समास है, कर्मधारय समास है। तो यहाँ पे ये कौन सा हो जाता है, द्वंद्व समास हो जाता है। तो इसका समास का विग्रह, हमने समास को तो देखना ही कौन सा है, बट ये जीवन के लिए मरण दे रखा है तो इसका विग्रह सही नहीं है। तो सही विग्रह क्या होगा, जीवन और मरण, ठीक है। समझ आई यहाँ तक बात? तो चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विदेशी नहीं है? अब देखो विदेशी नहीं है, विदेशी भाषा वाले शब्द कौन से होते हैं, ये हम क्या देते हैं कि उर्दू मतलब सॉरी हिंदी और संस्कृत का नहीं होना चाहिए, हिंदी और संस्कृत भाषा के अलावा कोई भी भाषा का शब्द है वो विदेशी भाषा का शब्द है, ठीक है। विदेशी का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ इंग्लिश ही आ जानी चाहिए उसमें, विदेशी का मतलब क्या है और विदेशी भाषा कौन सी होती है, जो संस्कृत और हिंदी को छोड़कर बाकी जो भी वर्ड हमने एक्सेप्ट किए हैं वो विदेशी भाषा के शब्द हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं भाई इनमें से कौन सा शब्द विदेशी नहीं है। विदेशी नहीं है यानी कि इसका मतलब इसमें से तीन विदेशी शब्द मिलेंगे और एक ऐसा मिलेगा जो विदेशी नहीं है। तो अब देखो भाई बताओ कौन कौन सा नहीं है। अगर मैं कहती हूँ आवारा, आवारा हूँ हो, वो गाना है ना पीछे बहुत पुरानी फ़िल्म का, आवारा हूँ। तो आवारा कौन सी लैंग्वेज का शब्द है भाई? फारसी का शब्द है, ठीक है। आवारा, आवारा कौन सी का है? फारसी भाषा का शब्द है। अगर हम बोले स्वेटर तो विदेशी है, स्वेटर भाई इंग्लिश का शब्द है स्वेटर, ठीक है। हिम्मत, हिम्मत नहीं हारनी, हिम्मत, हिम्मत, हिम्मत वतन की हम में है, इंसान के हम रखवाले, है ना। ताकत वतन की हमसे है, हिम्मत वतन की हमसे है, इंसान के हम रखवाले। चलो छोटे होते बोलते होते थे। तो हिम्मत, हिम्मत कौन सा शब्द है भाई? हिम्मत कौन सी भाषा का शब्द है, जल्दी बताइए। तो अगर हम देखें कि हिम्मत कौन सी भाषा का शब्द है तो हिम्मत अरबी भाषा का शब्द है, ठीक है। कौन सी लैंग्वेज का शब्द है? अरबी भाषा का, ठीक है। तो ये अरबी भाषा का शब्द हो गया, यानी कि ये भी विदेशी हो गया। तो बस ये भी हो गया ना, ये भी विदेशी, ये भी विदेशी, ये भी विदेशी, तो विदेशी तीन हो गए। इसका मतलब रोना, रोना हमारा शब्द है भाई, ठीक है। तो रोना क्या हो गया? हमारा हिंदी का शब्द है, ये विदेशी भाषा का शब्द नहीं है, हंसना, रोना, ठीक है। तो ये कौन से हैं? यहाँ पे हम कहेंगे कि ये विदेशी भाषा का शब्द नहीं है। बाकी आवारा फारसी का हो गया, स्वेटर हो गया, ये अरबी का हो गया, तो ये तीनों ही कौन से हैं? विदेशी भाषा के शब्द हैं, ठीक है, ध्यान रखना है। तो चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, निम्नलिखित में से कौन सा पद अपादान, अपादान तत्पुरुष समास नहीं है? नहीं है, नहीं है, नहीं है, ना ना ना, तो ना वाला है भाई, तो समास नहीं है देखना है हमने, अपादान तत्पुरुष समास नहीं है। तो अब देखो गुण रहित, अब इसकी करोगे तो भाई गुण से रहित हो गया या गुणों से रहित कह सकते हैं हम इसको, ठीक है, गुण से रहित या गुणों से रहित, बंधन मुक्त, बंधन से मुक्त, बंधन से मुक्त, रामचरित, ठीक है, हम कह देते हैं ना रामचरित मानस, यस रामचरित, ठीक है, रामचरित। तो इसमें क्या हो जाएगा भाई? रामचरित मतलब राम का चरित्र, राम का चरित्र, चरित्र यानी कि चरित्र, राजद्रोह, राज से द्रोह, ठीक है। अपादान तत्पुरुष समास नहीं की बात कर रहा है, तो अपादान का मतलब अभी एक बार ध्यान से सुन लो, हम क्या सोचते हैं बस से वर्ड आ गया तो अपादान, अपादान का हो जाता है। अपादान में हम क्या कहते हैं, हम कह देते हैं किसी से ना दूर हो जाना अपादान हो जाता है, ठीक है, किसी से दूर हो जाना अपादान कारक हो जाता है। वन मिनट, यस, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो, अगर हम कहें गुण से रहित बंधन से मुक्त राम का चरित्र, ठीक है, रामचरित राम का चरित्र, यानी कि ये तत्पुरुष समास की बात कर रहा है बट अपादान की बात नहीं कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा कि ये अपादान समास तत्पुरुष समास नहीं है। अब बाद में कर रही थी कि अपादान और कौन सा, ध्यान रखना जब कभी डरने की बात आती है ना, डरने की, डरने की, तो अपादान कारक ही यूज होता है उसमें। अगर हम डरने की बात करें, वह सांप से डर गया, तुलना करने की बात करें, तुलना की जाए तो वो भी क्या हो जाएगा, अपादान कारक हो जाता है, तुलना की जाए, ठीक है, वो भी क्या क्या होगा, अपादान कारक ही होता है। तुलना मतलब बट दो की तुलना, ज्यादा की तुलना नहीं, ठीक है, ज्यादा की तुलना नहीं, तो दो की तुलना, वो उससे बड़ा है छोटा है, या कुछ सीखना, जब सीखने की बात भी होती है तब भी हम क्या कहते हैं, अपादान कारक, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ इसमें नहीं आता कि वो उससे अलगाव की स्थिति में ही अपादान होता है, इन स्थितियों में भी क्या होता है, अपादान कारक प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक बात समझ आ गई होगी। तो चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, रामचरित कौन सा अर्थ सही है। अब हमें देखना है कि कौन सा अर्थ सही है। है छाती पर सांप लौटना, ईर्ष्या करना। हम कह देते हैं ना भाई यार उसकी तो छाती पर, भाई मैंने ये स्टेटस हासिल कर लिया, अब तो उसकी छाती पर सांप लौट रहे होंगे, यानी कि ईर्ष्या करना, ठीक है। तो क्या ये सही है? बिल्कुल सही है, ठीक है, बिल्कुल सही है। तो हमने देखना है कि कौन सा सही है। ओहो, यहाँ तो मैंने फर्स्ट में ही बता दिया कि ये भाई सही लग रहा है मुझे, छाती पर सांप, इसका मतलब बाकी सारे गलत है। तो चलो कोई बात नहीं, पर देख लेते हैं हम बाकी सारे देख क्या रखे। बालू से तेल निकालना, नई तकनीक का प्रयोग करना, नो। इसका मतलब क्या होता है, बालू से तेल निकालना, बालू से तेल निकालने का मतलब होता है असंभव कार्य कर देना, ठीक है। बालू से तेल निकालना मतलब कि जो असंभव कार्य करके दिखाना, भाई यार भाई उसने ये काम कर दिया, उसने तो बालू से तेल निकाल दिया, मतलब असंभव कार्य करके दिखा देना। तो इसका मतलब ये वाला जो दे रखा है गलत है, नई तकनीक का प्रयोग नहीं आएगा, ये क्या होगा, असंभव कार्य करके दिखाना। हाथों में तोते उड़ जाना, हाथों के तोते उड़ जाना होता है, है ना। तो हम क्या कहते हैं कि पिंजरे से तोते का निकल जाना, अरे नहीं हाथों के तोते उड़ गए, यानी कि घबरा गया वो बंदा, है ना, तो वो तो बिल्कुल ही घबरा जाना। तो क्या हो गया, हाथों में तोते उड़ जाना, घबरा जाना।
हाथ पांव फूल जाना, लास्ट में बता देती हूँ आपको, हाथ पांव फूल जाना, हाथ पांव फूल जाना तो ऐसा तो नहीं होगा सच में ऐसे हाथ पांव फूल गए, तो वो फूलते नहीं है, बट हाथ पांव फूल जाना इसने क्या दे रखा है, मोटा हो जाना। हाथ पांव फूल जाना का अर्थ इसने दे रखा है मोटा हो जाना, जो कि गलत है। हाथ पांव फूल जाना मोटा हो जाना नहीं होता है, हाथ पांव फूल जाना हम कैसे कह देते हैं ना यार उसको देख के तो मेरे हाथ पांव ही फूल गए, it means मैं बहुत घबरा गया। तो दोनों का अर्थ ही घबरा जाना होता है, ये बहुत घबरा गया, कम घबरा गया, बट घबरा जाना, ठीक है। हाथ पांव फूल जाना भी क्या होता है, घबरा जाना। तो इसका मतलब सही कौन सा है, फर्स्ट सही था। तो छाती पर सांप लोटना, ईर्ष्या करना, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट हमारा जो है बिल्कुल राइट आंसर है, आप राइट आंसर मैच कर लीजिए। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मैं ये कार्य स्वयं कर रहा हूँ, रेखांकित पद में सर्वनाम है। अब सर्वनाम की बात आ गई है भाई, सर्वनाम। अब देखो सर्वनाम है, कौन सा सर्वनाम है, सर्वनाम छह प्रकार के होते हैं ना, कौन कौन से होते हैं, हम कह देते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चय अनिश्चय है ना, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक और निजवाचक है। अब देखो ये मैं ये कार्य कर रहा हूँ, अगर ये सर्वनाम के आपको भेद भी याद नहीं हो रहे हैं ना कि कौन कौन से यार ये कितने होते हैं, इसके छह होते हैं कि चार होते हैं कि तीन होते हैं, तो वो भी मैंने टिक से बता रखा है सर्वनाम के भेद भी, ठीक है। तो अगर ना मिले वीडियो तो आप मुझे मैसेज, मैसेज कमेंट कर देना, क्योंकि वैसे कमेंट होता है, है ना, बट मैसेज निकल रहा है मुँह से, तो कर देना कमेंट कि हाँ भाई यहाँ पे मुझे नहीं मिला तो मैं वापस वीडियो डाल दूंगी, ठीक है। मैं यह कार्य स्वयं कर रहा हूँ, रेखांकित पद में सर्वनाम है, संबंधवाचक, निजवाचक, निश्चयवाचक या प्रश्नवाचक। अब देखो संबंध की बात होती है तो संबंधवाचक होता है जो करेगा सो मरेगा, जैसा बोगे वैसा पाओगे, ठीक है, संबंधवाचक। निजवाचक, निज मतलब कि अपना, निज का मतलब क्या होता है, अपना, जहां अपनेपन का भाव होता है वो होता है निजवाचक। मैं ये कार्य स्वयं कर लूंगा, तो ये स्वयं किसको डिनोट करेगा भाई, निजवाचक को डिनोट करेगा, अपने आप कर लूंगा, अपने आप, अपने आप, खुद ही किसको डिनोट कर रहे हैं, ये कर रहे हैं निजवाचक को, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा निजवाचक सर्वनाम। निश्चयवाचक, निश्चयवाचक हो जाता है यही, ठीक है। तो निश्चित तौर पर जब हम कह सकते हैं यह है कार, यह मेरी कार है, ठीक, यह पेन, यह मेरा पेन है। अब मैं बोल दूं यह पेन मेरा है और यह मेरा पेन है, इसमें भी फर्क है, ठीक है। यह मेरा पेन है निश्चयवाचक सर्वनाम है, यह पेन मेरा है सार्वनामिक विशेषण है, ठीक है। तो प्रश्नवाचक, प्रश्नवाचक हमें पता है अभी प्रश्न की बात कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ तक उम्मीद कर रही हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पीडीएफ के साथ, ठीक है friends. Thank you, have a nice day, bye bye, take care.